Morning dear students तो स्टूडेंट्स आज का हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश और इंग्लिश में आज हम करने वाले हैं स्मॉल letter g राइट इससे पहले हमने कैपिटल letter g कर लिया तो अभी हम करेंगे स्मॉल letter g तो सबसे पहले हम देखते हैं कि स्मॉल letter g कैसे बनता है। सो now see students ये है स्मॉल letter g तो फ़र्स्ट स्टूडेंट्स आपको करना है कर्व डन फिर आपको स्टैंडिंग लाइन करनी है देन उसके बाद करना है कर्व डन और अगर आप साथ में कर रहे हो ना तो देखो कर्व स्टैंडिंग लाइन कर्व तो ये बन गया हमारा स्मॉल letter g राइट तो स्टूडेंट्स सबसे पहले आपको आपकी इंग्लिश की सी डब्ल्यू बुक निकालनी है और आपको ओपन करना है page number two five twenty five okay so first of all students take out your pencil and eraser. Done. So now see students, ये कौन सा लेटर है? Yes, small letter G. So G for goat, G for goat. Done. और भी दो पिक्चर्स है स्टूडेंट्स, वो भी देखते हैं हम। So G for grapes, G for grapes. Done. और ये क्या है स्टूडेंट्स? यस, आपको आपका बर्थडे होता है तो गिफ्ट्स मिलती है ना, तो G for gifts, G for gifts. Okay, और भी कई सारे पिक्चर्स है जी से रिलेटेड। डन। तो आज हम स्टूडेंट्स ये लिखेंगे और साथ में ये पिक्चर्स भी बोलेंगे। सो सी स्टूडेंट्स, आपको फ़र्स्ट लाइन में ऐसे डॉट दिए है ना, तो आपको वो ट्रेस ही करने हैं, राइट? तो चलो सबसे पहले क्या करना है हमको? यस, सबसे पहले आपको यहाँ पर करनी है कर्व बनाना है, ओके। फिर आपको यहाँ पर करना है स्टैंडिंग लाइन और फिर कर देना है कर्व। तो ये बन गया हमारा स्मॉल letter g. डन। चलो फिर से हम करते हैं। पहले हम करेंगे curve, then standing line, curve, small letter G, G for goat. Done. Next one करते हैं हम कर्व। आपको ध्यान रखना है कि आपको ये ब्लू लाइन से स्टार्ट करना है क्योंकि हम स्मॉल लेटर्स लिख रहे हैं, ओके। पहले कर्व किया, देन स्टैंडिंग लाइन की और फिर यहाँ पर ऐसे कर्व कर दिया। So small letter G. Done. Again पहले हम करेंगे कर्व स्टैंडिंग लाइन कर्व तो स्टूडेंट्स हमने फ़र्स्ट लाइन जो डॉट्स की थी वो कंप्लीट कर ली। अभी हम नेक्स्ट लाइन से खुद लिखते हैं। तो चलो पहले क्या करेंगे हम? यस पहले हम करेंगे कर्व डन और फिर यहाँ से आपको करनी है स्टैंडिंग लाइन और स्टैंडिंग लाइन करने के बाद कर्व बनाना है। तो ये बन गया small letter G G for grapes done चलो नेक्स्ट करते हैं। पहले curve standing line and then curve done students और स्टूडेंट्स अभी तो हम सीख रहे हैं ना तो हम ऐसे लाइन वाइज कर रहे हैं। बट देखो, इसकी मेथड क्या है? देखो, पहले कर्व कर दिया, फिर ऐसे स्टैंडिंग लाइन बना दी और ऐसे कर्व कर दिया। तो ये बिना पेंसिल उठाए ही करना है आपको right so G for grapes G for grapes done चलो नेक्स्ट वन करते हैं। पहले curve standing line curve so G for goat done चलो अभी थर्ड लाइन करें स्टूडेंट्स पहले हम करेंगे curve standing line curve so G for gift yes G for gift again we will do curve standing line and then small curve yes और देखो अभी हम ये कर्व कर रहे हैं तो ये देखो स्मॉल सी भी ऐसे बनता है तो स्मॉल सी तो आपको आता ही है। फिर आपको स्टैंडिंग लाइन बना देनी है और वहाँ पर कर्व कर देना है तो ये बन गया हमारा small letter G G for grapes okay now last one curve standing line curve so G for goat G for grapes and G for gifts okay और भी पिक्चर है जो आपको बोलने हैं। और इसके साथ इसके नीचे का जो वर्क है वो आपको सी डब्ल्यू की बुक में अच्छे से कंप्लीट करना है और इसके साथ थोड़ा सा आपको होमवर्क भी करना है। तो सबसे पहले होमवर्क की बुक निकालो और ओपन करो page number two five twenty five. Yes तो ये वाला जो पेज है वो आपका होमवर्क है ओके सो थैंक you.